Hello cinema lovers, finally इतने इंतजार के बाद में kalki 2898 AD का ट्रेलर रिलीज हो गया है, जिसे देखने के बाद में सच बताऊं तो मैं इतना एक्साइटेड हो गया हूं जितना इससे पहले मैं किसी और ट्रेलर को देखने के बाद में नहीं हुआ था। बट ट्रेलर देखते समय मैंने कुछ रीजंस नोटिस किए हैं जो कि साबित करते हैं कि ये मूवी तो ग्रेटेस्ट indian cinema बनने वाली है। और वो रीजंस कौन से हैं मैं आपको जल्द ही बताऊंगा। उससे पहले आप लोग मेरा एक काम करो, ये इंट्रो देखो। हाँ तो देख लिया इंट्रो, तो आपको एक एक करके रीजंस बताता हूँ कि आखिर क्यों ये मूवी ग्रेटेस्ट indian cinema साबित होने वाली है। तो बहुत पहले ही इस मूवी को प्रोजेक्ट के इस नाम से अनाउंस किया गया था, जहां पर हमें बताया गया था कि इस मूवी में हमें अमिताभ बच्चन, कमल हासन, प्रभास, दीपिका पादुकोण और दिशा पाटनी नजर आने वाले हैं। अब ये न्यूज़ अपने आप में ही काफ़ी है इस मूवी के एक्साइटमेंट को बढ़ाने के लिए। पर उतने में ही कुछ दिनों पहले ही अमिताभ बच्चन का इंट्रोड्यूसिंग अश्वत्थामा नाम का वीडियो रिलीज किया जाता है, जहां पर हमें पता चलता है कि अमिताभ बच्चन इस मूवी में अश्वत्थामा को प्ले करेंगे और जो कि प्रभास इस मूवी के लीड है। तो सबको पहले से ऐसा ही लग रहा था कि प्रभास इस मूवी में भगवान कल्कि को प्ले करेंगे, बट ट्रेलर ने हमें गलत साबित कर दिया है, क्योंकि ट्रेलर देखने के बाद हमें पता चलता है कि प्रभास तो सिर्फ एक बाउंटी हंटर होंगे जो कि एक्चुअल में इविल साइड पर है, और वो सम एटी यानी कि सुमति जिसे कि दीपिका पादुकोण प्ले कर रही है, उन्हें पकड़कर सुप्रीम यास्किन यानी कि कली को सौंप देंगे। अब ये चीज अपने आप में एक डिस्कस करने वाला मामला बन जाती है, क्योंकि जिसे हम पहले से ही हीरो समझ रहे थे वो हमें मूवी के रिलीज होने से सत्रह दिन पहले समझता है कि ये तो भाई एक्चुअल में विलन है, जो कि सिर्फ अपने बाउंटी को कंप्लीट करने के लिए द्रोणाचार्य के बेटे अश्वत्थामा से लड़ रहा है, और वो भी ये सब कुछ जानते हुए कि वो जिससे लड़ रहा है वो और कोई नहीं बल्कि अश्वत्थामा है यार, जिसके पास में दैवी शक्तियां है, पर फिर भी अपना भैरवा पीछे नहीं हट रहा है। अब ये फाइट अपने आप में एक बहुत बड़ी वजह बन जाती है इस मूवी को देखने के लिए। लेकिन अगर हम डीप डाउन जाकर सोचे तो प्रभास का जो कैरेक्टर है उसे जब पता चलता है कि सुप्रीम यास्किन और कोई नहीं बल्कि कली है, तो उन सबसे दीपिका पादुकोण को यानी कि समेटी और उसके बच्चे को बचाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें कमल हासन की, तो कमल हासन तो प्रभास से भी दस कदम आगे निकल गए, क्योंकि वो इस मूवी के मेन विलन होंगे यानी कि कली होंगे, जिन्हें मारने के लिए भगवान कल क्या उतार लेंगे। और दीपिका तो भाई क्या बेहतरीन एक्ट्रेस है यार, इन्हें कौन सा भी रोल दे दो ये उसे बखूबी निभाती है, क्योंकि इतने बड़े बड़े एक्टर्स के बीच में दीपिका ने सिर्फ अपने एक्सप्रेशन से ही मूवी में अपनी एक अलग जगह बना ली है। आई मीन उनकी आंखों से और बॉडी लैंग्वेज से ही नजर आता है यार कि वो एक डरी और सहमी हुई सी माँ है जो कि किसी भी हाल में अपने बच्चे को बचाना चाहती है। और ये चारों इतने बड़े बड़े एक्टर्स है कि अगर इन्हें अलग अलग मूवी में काम दिया जाए तो ये अकेले के दम पर ही उन मूवीज को ब्लॉकबस्टर बना सकते हैं। और ये इतनी एक्साइटिंग चीज है कि ये चारों ही एक्टर्स हमें इस मूवी में एक साथ देखने को मिलने वाले हैं, जिनके साथ साथ हमें दिशा पाटनी भी नजर आने वाली है। और इससे पहले कि तुम लोग कुछ बोलो, मैं एक बात क्लियर कर देता हूँ कि कुछ मत बोलना, क्योंकि दिशा लोभ है हमारी। और ये जानते हुए कि दिशा इतने बड़े प्रोजेक्ट में इतने बड़े बड़े एक्टर्स के बीच में सूट नहीं कर रही है, बट स्टिल जितना उन्हें ट्रेलर में दिखाया गया है उससे हमें एक बात समझ में आती है कि शायद से उनका रोल भी मूवी में बहुत ही छोटा सा होगा, जो कि स्क्रीन प्ले को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करेगा। इसके बाद में अगर हम बात करें रीजन नंबर टू की, तो रीजन नंबर टू है इस मूवी का बजट एंड वीएफएक्स।
इस मूवी के बजट के बारे में तो आपको पता होगा कि ये मूवी 600 करोड़ के बजट में बनी हुई है, जितने में आदि पुरुष भी बनी थी। और इस मूवी के जो फोटो शुरुआत में इंटरनेट पे डाले गए थे, उन्हें देखने के बाद में ऐसा ही लग रहा था कि इस मूवी का हाल भी शायद से आदि पुरुष जैसा ही होता है। बड़े इस मूवी के ट्रेलर ने मुझे सरप्राइज कर दिया है, क्योंकि ट्रेलर में जो वीएफएक्स एंड सीजीआई हमें दिखाया जाता है वो मेरे एक्सपेक्टेशन से भी काफी अच्छा है, जो कि देखने से ही दिल खुश कर देता है। और अभी तक आप लोगों को पता चल गया होगा कि इस मूवी में डीएनजी कंपनी ने वीएफएक्स को डिजाइन किया है। ये वही कंपनी है जिन्होंने इससे पहले हैरी पॉटर, इंसेप्शन और ड्यून जैसी मूवी के वीएफएक्स को डिजाइन किया है। और अभी इस बार इन्होंने indian cinema में तो जैसे आग ही लगा दी है। और अभी अगर हम kalki और आदिपुरुष को कंपेयर करते हैं तो kalki का ट्रेलर देखने के बाद हमें पता चलता है कि अगर आप अपने बजट को टाइम देकर और किसी अच्छी जगह पर इन्वेस्ट करते हो तो आपका जो फाइनल प्रोडक्ट निकलेगा वो kalki जैसा होगा। Reason number three, master stroke. अगर हम आजकल के नए ट्रेंड को देखें तो जब भी कोई नई मूवी रिलीज होने वाली होती है तो सबसे पहले उसके टीजर को रिलीज किया जाता है, जिसके बाद में उसके गानों को, और मूवी रिलीज होने से एग्जैक्ट दो तीन वीक पहले उसके ट्रेलर को रिलीज किया जाता है, जिससे ऑडियंस में मूवी की हाइप बनी रहे। बट कुछ फिल्म मेकर्स इसे अलग अंदाज में करते हैं, जिससे उनकी मूवी को एक स्टैंड आउट अटेंशन मिलती है, जैसे कि पिछले साल हमें शाहरुख खान की जवान के साथ में देखने को मिला था। उस मूवी के टीजर को प्रीव्यू नाम से रिलीज किया गया था। अभी वैसे देखा जाए तो टीजर और प्रीव्यू, इन दोनों शब्दों का मतलब तो वैसे एक ही होता है, बट प्रीव्यू सुनने से ही लोगों को कुछ अलग सा लगा। लोग बोलने लगे कि भाई ये क्या गया नया मार्केट में, और इसलिए उस मूवी को रिलीज होने से पहले ही काफी ऑडियंस अटेंशन मिली थी। और कुछ ऐसा ही हमें इस साल प्रभास की kalki के साथ में देखने को मिल रहा है, जहां पर इस मूवी के टीजर को करीबन दस महीनों पहले ग्लिम्स नाम से रिलीज किया गया, जिसके बाद में इसके गानों को रिलीज करने के बजाय भुज्जैन भैरवा नाम की सीरीज को रिलीज किया गया, जिसमें पंद्रह पंद्रह मिनट के दो एपिसोड है। अब यही फिल्म के मेकर्स का एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक बन जाता है, क्योंकि इस सीरीज को रिलीज करने से लोगों को मूवी रिलीज होने से पहले इसके टाइमलाइन के बारे में अच्छे से समझाया गया और मूवी की स्टोरी को भी अच्छे तरह से सेटअप किया गया, जिससे जो भी लोग मूवी को देखने आएंगे उन्हें मूवी आसानी से समझ में आएगी। क्योंकि इससे पहले हमने पोन्नियिन सेल्वन नाम की मूवी देखी हुई है, जो कि चोला साम्राज्य पर बनी हुई थी। इस मूवी को लेकर सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह था कि मूवी देखने आए मोस्ट ऑफ द ऑडियंस को चोला साम्राज्य के बारे में कुछ भी पता नहीं था, और इसलिए मोस्ट ऑफ द ऑडियंस को मूवी समझ में नहीं आई। बट I know कि मूवी हिट रही थी, लेकिन अगर मूवी के फर्स्ट हाफ में स्टोरी को अच्छे से सेटअप किया जाता तो मूवी और भी सक्सेसफुल हो सकती थी, जिस वजह से ही kalki यहाँ पर दो तीन कदम आगे निकल जाती है। और kalki वालों का ये मास्टर स्ट्रोक शुरू हुआ ही था, उतने में ही मूवी का ट्रेलर रिलीज किया जाता है, जिसे देखने के बाद हमें पता चलता है कि हम जिसे पहले से ही हीरो समझ रहे थे वो तो एक्चुअल में विलन होगा। और मेरे ख्याल से ये भी फिल्म के मेकर्स की एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी हो सकती है, क्योंकि उन्होंने शायद से पहले से ऐसा सोच कर रखा होगा कि हम प्रभास के कैरेक्टर को पहले से ही हीरो जैसा दिखाएंगे, जिससे देख लोगों को ऐसा लगेगा कि प्रभास तो इस मूवी में हीरो होगा। बट हम मूवी रिलीज होने से करीबन दस या फिर पंद्रह दिनों पहले इसका ट्रेलर रिलीज करेंगे, जिससे हम लोगों को बताएंगे कि तुम जिसे पहले से ही हीरो समझ रहे थे वो तो एक्चुअल में विलन होगा, जिससे लोगों के बीच में इस मूवी को लेकर जो हाइप होगी वो और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। और सच बताओ तो kalki के makers you have nailed it, तुम लोगों ने जैसा करना था बखूबी कर दिखाया है, जिस वजह से हमारे बीच में इस मूवी को लेकर जो हाइप थी वो सच में बढ़ गई है, और अब ये हाइप ही इस मूवी को बहुत आगे तक लेकर जाएगी।
इसके बाद में अगर हम बात करें reason number four and final reason की तो वो आता है इंटरनेशनल रिकॉग्निशन। पिछले कुछ सालों से हम देख रहे हैं कि इंडियन मूवीज को पैन इंडिया रिलीज किया जा रहा है, जिससे उनकी रीच बढ़ती है, पर साथ ही में उनकी रीच को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए उन्हें इंटरनेशनली भी रिलीज किया जाता है, जिससे उन्हें इंटरनेशनल रिकॉग्निशन भी मिलती है। और जब आपके पास में इतने अच्छे और बड़े बड़े एक्टर्स हो और साथ ही में मूवी का बजट भी ज़्यादा हो, तो ऐसे में उस मूवी को इंटरनेशनल रिकॉग्निशन मिलने के चांसेस और भी बढ़ जाते हैं। और kalki के पास में सब कुछ है, बट kalki की जो स्टोरी है वो काफ़ी यूनिक है, क्योंकि ये हमारे इंडियन माइथोलॉजी से इंस्पायर्ड है, जिस वजह से ये मूवी हमारे इंडियन माइथोलॉजी को पूरी दुनिया में पॉजिटिवली स्प्रेड करने का एक जरिया बन जाती है। क्योंकि हम सब बचपन से ही फॉरेन मूवीज को देखते आ रहे हैं, जिस वजह से आजकल बहुत सारे लोगों को उनका कल्चर कूल लगने लगा है। बट ये मूवी हमारे इंडियन कल्चर को इंटरनेशनली रिप्रेजेंट करेगी, जो काम इससे पहले एस एस राजामौली की ट्रिपल आर ने भी किया था और उस मूवी को ऑस्कर भी मिला था। अभी देखो यार, यहाँ पर अवार्ड मायने नहीं रखता, बट उस अवार्ड की वजह से उस मूवी को जो इंटरनेशनल रिकॉग्निशन मिली है वो बहुत ज़्यादा मायने रखती है और ट्रिपल आर वो डिजर्व करती थी। और मैं आपको अभी मूवी देखने से पहले ही बता सकता हूँ कि kalki ट्रिपल आर से भी ज़्यादा इंटरनेशनल ऑडियंस के अटेंशन को ग्रैब करेगी, जो कि हम सभी इंडियंस के लिए एक प्राउड फीलिंग होगी। और आज के इस वीडियो में इतना ही गाइज। आप लोग मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको kalki देखने के लिए सबसे ज़्यादा क्या एक्साइट कर रहा है। और मिलते हैं ऐसी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned and thanks for watching.
डरो मत, एक नया युग आ रहा है।